Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, सरसों के बारे में तो लगभग हर कोई जानता है, लेकिन क्या आप ये भी जानते हैं कि सरसों के तेल के कितने ज़बरदस्त फ़ायदे होते हैं? सरसों का तेल हर मौसम में लाभकारी होता है। घरेलू उपचार के तौर पर सरसों का तेल कई रोगों को ठीक करने के काम आता है। मैं आपको कुछ आसान से उपाय बताता हूँ जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेकारक साबित होंगे। सर्दी के मौसम में सरसों का तेल काफ़ी गुणकारी होता है। सरसों के तेल से शरीर की अच्छी तरह मालिश करने से त्वचा मुलायम और खूबसूरत होती है। रात को सोते समय सरसों के तेल से मालिश करने से मच्छर नहीं काटते। सोते समय पैरों की सरसों के तेल से मालिश करने से नींद अच्छी आती है। आँखों की रोशनी बढ़ती है। सर्दी में किसी की एड़ियाँ फटती है तो सरसों के तेल से मालिश करने से एड़ियाँ कोमल हो जाती है और दरारें भर जाती है। कसरत करने के बाद थकान होने पर गुनगुने पानी से हाथ पैर धोकर सरसों के तेल से मालिश करने से थकान उतर जाती है। सरसों के तेल से मालिश करने से जोड़ों का दर्द भी ठीक हो जाता है। सरसों का तेल हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट कर देता है। सरसों के तेल से मालिश करने से रक्त संचार तेज हो जाता है, मांसपेशियां मजबूत होती है, त्वचा के रंग में निखार आता है, चेहरा सुंदर और आकर्षक बनता है। दांतों में दर्द होने पर बारीक सेंधा नमक लें, उसमें थोड़ा नींबू का रस मिला लें और थोड़ी सी फिटकरी सरसों के तेल में मिलाकर नित्य मंजन करने से दांतों और मसूड़ों की बीमारियां, दांतों के कीड़े, दांतों का दर्द, मसूड़े फूलना, इन सभी समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है और दांत मजबूत और साफ हो जाते हैं। इसी तरह हम सरसों के तेल का उपयोग खाने के रूप में भी कर सकते हैं, ये भी काफ़ी लाभकारी होता है। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। Thank you.